Hello friends, welcome back to my channel Friends, क्या आप चानते हैं कि मात्र ऐलोविरल जल के जरीए भी आप अपने बालों को लंबा, घना और चड़ से मजबूत बना सकते हैं अगर नहीं तो आज मैं आपके शाथ एक कैसा नुस्खे करूँगी जिसके जरीए आप जानेंगी कैसी ऐलोवरेजल के जरीए आप अपने बालों को लंबा घना और मजबूत बना सकते हैं तो चले शुरू करते हैं आज के इस नुस्खे को बालों को लंबा और घना बनाने के लिए आपको लेना है ऐलोवरेजल की फ्रेश लीव मैंने फ्रेंट्स यहां पर अलोवरेजल प्लांट से लिया है आपको भी अलोवरेजल प्लांट से ही लेना होगा इसके बाद आपको इसके साइडों से दोनों साइडों से काटे निकाल लेने होगे बहुत ही असानी से यह कट हो जाता है इसके बाद आप इसको इस तरह से कट कर लीजे याने कि बीच में से आप इसके दो हिस्से कर लीजे मैंने फ्रेंट्स इसके दो हिस्से कर लिये हैं अब आपको फ्रेंट्स या दो चम्मच की सहायता से या फिर इस तरह से चाकू से भी आप इसके जेल को निकाल लीजे इस त तो चलिए जल्दी से इसका सारा जैल निकाल लेते हैं आपको भी इस तरह से इसका जैल निकाल लेना होगा बहुत ही अच्छे से इसका जैल निकल कर त्यार हो चुका है अब हमें इसे एक बाउल में डाल लेना होगा अब मात्र आपको इसमें एक चीज और एड़ करनी है उसके बाद देखे ये कैसे आपके बालों की चड़ों का मजबूती कर देती है घना बनाती है और बालों को तेरी से लंबा भी करती है आपको इसमें एड़ करना होगा ओलिव ओल का आपको फेंट समात्र इसमें एक चम्मच ओलिव ओल एड़ करना है और ये आपके बालों को तेजी से लंबा काला खना मजबूत बना देगा इस तरह से आप इसमें एक चम्मच ओलिव ओल का ऐड़ कर दीजिए और इन तोनों को आप मिक्स कीजिए और उसके बाद आप इस पेश्ट को अपने बालों में लगाएगा पुरी रात के लिए लगा कर आप इस अपने बालों में छोड़ दीजिए और सुबह होने के बाद आप अपने बालों को शैंपू कर दीजिए यकीण मानिए इसके जरी आपके बालों तेरी से लंबे, घने और काले हो जाएगे बालों की चड़े मजबूत हो जाएगे जड़ना तोटना बालों का पेजानपन हमेशा के लिए दूर हो जाएगा तो गाईज अगर आप भी चाहते हैं आपके बाल भी तेजी से healthy मजबूत खने दिखें तो एक बार इसमे उसके का जरूरी उसकीजिएगा तो गाईज यह था आज का मेरा वीडियो आज के वीडियो में इतना ही वीडियो अच्छा लेते तो वीडियो को लाइक के ज़रे मुझे जरूर बताएगा चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है या चैनल पर नए है तो चैनल को भी सब्सक्राइब जिरूर कर लिजेगा मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई दोस्तों